नमस्ते, मैं हूँ doctor Priyanka Lathkar, homeopathy consultant from Hyderabad. मेरे इस यूट्यूब चैनल पे हेल्थ और होम्योपैथी रिलेटेड जो भी टॉपिक्स होते हैं, बहुत आसान भाषा में मैं इसके बारे में वीडियोस बनाती हूँ और आप तक पहुँचाती हूँ। तो अगर आपने इस चैनल को, को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी कर दीजिए, क्योंकि आज का भी वीडियो बहुत खास होने वाला है। और ये है एक होम्योपैथी रेमेडी जो एक प्लांट से बनी है, हर्ब से बनी है और हमारे खाने में भी हम लोग यूज़ करते हैं। सो देखते हैं ये कौन सी रेमेडी है, बट ये जानने से पहले पहले सब्सक्राइब कीजिए और अपडेटेड रही है नोटिफिकेशंस के लिए जब भी इस चैनल पे नए वीडियो आते हैं। Let's see what is this new remedy. आज की जो ये रेमेडी है वो है Ruta Graveolens. इसको बनाया गया है Rue Bitterwort, एक प्लांट, एक हर्ब से। इसको ऑर्नामेंटल हर्ब कहा जाता है, Herb of Grace. दिखने के बहुत सुंदर दिखता है, ब्लूइश कलर के पत्ते होते हैं इसके। और जब भी हम लोग उसको ऐसे क्रम्पल करते हैं, जब भी उसको तोड़ते हैं, तो उससे बहुत अच्छी एक यूनिक खुशबू आती है, अरोमा। तो हम लोग इसको खाने में इस्तेमाल कर सकते हैं। इसको जो भी परफ्यूम्स वाली चीज़ें होती है, जैसे इंसेंस स्टिक हो गया, परफ्यूम्स हो गए, उसमें भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। हालांकि जब हम लोग इसका सेवन करते हैं खाने के समय, तो उसका बहुत स्मॉल क्वांटिटी एडवाइस किया जाता है, क्योंकि इसकी टॉक्सिसिटी काफ़ी ज़्यादा है। सो इसकी टॉक्सिसिटी कहाँ कहाँ होती है? इसकी टॉक्सिसिटी है गैस्ट्रिक पे, जहाँ पे आपकी पेट गड़बड़ हो जाएगा, आपके लिवर पे, इसीलिए वो constipation वगैरह भी क्रिएट करेगा। सो जितना हो सके प्रेगनेंसी वाले औरतें जो होती है, जो प्रेग्नेंट होती है, तो उनको ये बिल्कुल कंज्यूम नहीं करना चाहिए। और दूसरा, जैसे स्किन पे भी इसका इफेक्ट होता है, ज़्यादा आप इसको एक्सटर्नली अप्लाई कर करना चाहते हो तो इसकी टॉक्सिसिटी हाई लेवल पे है स्किन, गैस्ट्रिक और लिवर के एरियाज़ में। अब Ruta के जब हम लोग की नोट्स देखते हैं, जो हमारे जो बुक्स अवेलेबल है, उसमें बहुत ज़्यादा ऐसे लिखा गया है कि ही is having weakness, बहुत ज़्यादा लैसिट्यूड होता है और हर बॉडी पार्ट में उसको एक फीलिंग एज if ब्रूस्ड, ऐसे लगता है कि कहीं ना कहीं मार होके जो काफ़ी टाइम तक जो पेन बना रहता है, तो वैसा वाला पेन हमेशा महसूस होता है लोअर एरिया में, मतलब लोअर लेग्स में और रिस्ट में एक गैंग्लियन फॉर्म होता है। आईज़ पे भी इसका स्पीयर ऑफ एक्शन है, जहाँ पे पेन उनको आई की ऑर्बिट में होता है या डीप डाउन भी होता है। बहुत ज़्यादा क्लोजली कोई चीज़ जब देखते हैं ये लोग तो उनको बहुत ज़्यादा कंप्लेंट्स डेवलप होती हैं। जहाँ पे गैस्ट्रिक का सवाल होता है तो इनको गैस्ट्राइटिस है, जहाँ पे उनकी म्यूकस काफ़ी प्रोफ्यूज़ म्यूकॉइड मोशंस होते हैं और कभी-कभी constipation बहुत ज़्यादा है। constipation के लिए बहुत अच्छी ब्यूटीफुल रेमेडी एक्ट करती है ये। और constipation में क्या होता है कि कभी बहुत ज़्यादा प्रेशर अप्लाई अगर करता है पेशेंट तो उनको प्रोलैप्स होता है, रेक्टम का प्रोलैप्स दिखाई गया है। ब्लैडर पे इसका अफेक्शन है, ब्लैडर पे पेनफुल यूरिनेशन है, और जब ब्लैडर हम लोग यूरिनेशन के लिए जहाँ जहाँ से फील होता है कि ब्लैडर एम्प्टी हो रहा है, वहाँ पे उनको एक स्पेसिफिक दर्द होता है। Ruta is also very beautiful remedy when it comes to cough. Cough होते रहता है, उसमें जब वो फ्लेम है वो काफ़ी प्रोफ्यूज़ है, कोपियस है, येलोइश होता है, और स्टर्नम पे एक पॉइंट पे उनको बहुत ज़्यादा दर्द महसूस होता है। स्किन की जहाँ तक बात आती है तो it is very beautiful remedy for warts. Warts में इसका बहुत रोल है, वॉट्स के केसेस में रूटा बहुत अच्छा काम करता है। जहाँ पे हमने बात की कि इनको आँखों के जो कंप्लेंट्स होते हैं उसके लिए रूटा इंडिकेटेड है, और आँखों के कंप्लेंट्स के साथ उनको हेडेक भी स्पेसिफिक टाइप का होता है। हेड पे ऐसे जैसे जैसे एक कीला है वो घुसा चला जा रहा है, वैसा एक फील आता है उनको। नेप ऑफ नेक में दर्द है, उनको बैक में दर्द होता है, उनको शियाटिका के लिए भी बहुत अच्छा इंडिकेशन है। तो ऐसे ना जहाँ पे स्प्रेन है, ब्रूजेस है, इंजरी है, वहाँ पे रूटा बहुत अच्छे से काम करता है। यहाँ पे मैं एक आपके साथ केस शेयर करना चाहूँगी। तो ये केस कोविड के टाइम का है, जब क्लिनिक्स शुरू शुरू में इतने नहीं चलते थे, बहुत ज़्यादा ऑनलाइन कंसल्टेशन होता था। सो हमारे रिलेटिव में ही कोई तो है, यहाँ पे स्पेसिफाई नहीं करूँगी मैं कि कौन है वो। सो उनका ये केस है जहाँ पे उनको, उनका Personality कैसा है, मतलब they he is very particular कि उनके जैसा ही बिहेव करना चाहिए, उनको जैसा लगे वही सही है, नहीं तो उनको बहुत गुस्सा आता है। जब उनका मूड अच्छा होता है तो बहुत अच्छे रहते हैं वो, बहुत हेल्प करेंगे लोगों के, आ, मतलब हर आ, कोई भी प्रॉब्लम सिचुएशन है तो आगे आके सबको हेल्प करेंगे, और बहुत खुश मिजाज है, बहुत मजाकिया इंसान है। बट अगर उनके जैसा नहीं हुआ कोई भी चीज़ तो फिर बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है उनको आ, कि मैंने जैसे बोला था तुमने नहीं किया इसलिए ऐसे हो गया। तो उनको वो एक टेंडेंसी है गुस्सा दिलाने की। और जब उनको एक टाइम आया था कोविड के टाइम, जब उनको बहुत ज़्यादा खांसी था, मतलब 10-12 दिन के लिए खांसी था, पर उनको ऐसा कॉन्फिडेंस था कि मुझे तो कुछ नहीं है, नॉर्मल जो सीजनल खांसी होती है वही वाली हुई है। बट एक बार क्या हुआ कि उनके बाजू में एक फैमिली रहती थी और उनके घर में एक लड़का था। सो लड़का एक अराउंड पच्चीस साल का था, पच्चीस छब्बीस साल का, और उसको एक ही दिन हुआ था जब उसको डिटेक्ट हुआ था कि कोविड पॉजिटिव है। जब कोविड पॉजिटिव ऐसा निकला तो सबने कहा कि ठीक है क्वारंटाइन रहेगा, थोड़ा सा जो भी मेडिकेशंस बोला है उस टाइम सप्लीमेंट्स वो सारा बहुत बहुत कुछ बोलते थे, तो सारा कुछ फॉलो करने के बाद ही बी ओके। दूसरे ही दिन ही डाइड। तो इनको बहुत ज़्यादा डर लग गया। तो उन्होंने फिर मेरे को कांटेक्ट किया, तो मैं उन्होंने कहा कि जब से मैंने ये सुना है कि ये ऐसे गया है तो बहुत डर गया हूँ मैं, मुझे समझ में नहीं आ रहा कि मेरा क्या होगा, पता नहीं ये जो खांसी चल रहा है मुझे 10-12 दिन हो गया है, ये क्या खांसी है, तो मुझे बताओ ये क्या चीज़ है। बहुत डर गए थे वो कि उनको समझ में नहीं आ रहा था कि अभी इनका जो खांसी चल रहा है उसका फ्यूचर क्या है, उसका पता नहीं आउटपुट क्या निकलेगा, आउटकम क्या निकलेगा। तो आ, मैंने उनको पूछा कैसा है खांसी, तो उन्होंने सब कुछ एक्सप्लेन किया, उस हिसाब से उनको रूटा एडवाइस किया था। तो अब देखेंगे इसमें रूटा का Personality कैसा है और रूटा के जो छुपे हुए इस केस में Rubrics है वो हम एक एक करके देखेंगे। देखिए, अगर रूटा की Personality की अगर बात करें तो Personality उनकी तीन शेड्स में होती है। एक तो बहुत मजाकिया होते हैं, जब उनको कोई टेंशन नहीं होती है, हर चीज़ बहुत अच्छे से हो रही होती है तो बहुत खुश रहते हैं, अच्छे से घुल मिल के सबको बहुत हेल्प करेंगे, बहुत ज़्यादा जनरस होंगे, हर चीज़ में भाग के जाएंगे हेल्प करने के लिए। उनको बहुत ज़्यादा ऐसे कॉम्प्लिकेशंस या फिर झगड़ा ये सब पसंद नहीं होता है। बट उनको अगर उनके हिसाब से कोई चीज़ें नहीं होती है तो उनको बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है, वो इरिटेट होते हैं। और अगर वो बीमार पड़ गए तो बीमार पड़ने के बाद एक जो डर रह जाता है वो एकदम ही वीक हो जाते हैं। तो वो जो वीकनेस आता है, वीकनेस एक चीज़ का एक्सपीरियंस करने के बाद, मतलब जो रूटा में है ना चीज़ कि lassitude, weakness feels as if bruised. Bruised कब होता है? इंजरी होने के बाद जो फीलिंग आती है वो चीज़ होती है। तो वो इंजोर हो गया है, उसके बाद जो फॉलोइंग वीकनेस आ गया है वहीं पे डर एक बना हुआ रहता है उनके अंदर। तो यही केस में देखा देखा है हमने, जैसे ही इज़ अ वेरी मजाकिया पर्सन, बट जब उनके मन का नहीं हुआ तो फिर ही इज़ इरिटेटेड। बट जब उनको समझ में आ गया कि ये लड़का मर गया, थोड़ा ही कंप्लेंट्स है, उनको डर बैठ गया, वो डरपोक हो गए हैं, मतलब डर गए हैं और उनको बहुत ज़्यादा वीक हो गए वो, और उनको समझ में नहीं आ रहा है कि इनका फ्यूचर क्या है। So this is the Ruta's personality. अब केस को, ये Personality को देख के हम लोग देखेंगे इसके इंपॉर्टेंट Rubrics क्या क्या है। जब रूटा का एक नॉर्मल स्टेट है तो उसमें क्या क्या होगा। ये बहुत ज़्यादा जेनरस, मैंने कहा जेनरस होते हैं, सो जेनरस टू आ गया, ही स्माइलिंग, चीयरफुल, लोक्वेसिटी है इसमें, they are content, they are happy क्योंकि कोई प्रॉब्लम नहीं है उनको, harmony desire, quarrelling aversion to, और लाफिंग या फिर फीलिंग ईज ऑफ, बहुत ज़्यादा हल्का महसूस करते हैं वो, कम्युनिकेटिव है, कॉन्फिडेंट है, फिर लोक्वेसिटी एग्ज्यूबरेंट है, लोक्वेसिटी चीयरफुल एग्ज्यूबरेंट है, सिंपथेटिक है, जेनरस टू है, ह्यूमिलिटी है इनमें, क्योंकि वो उनको लगता है कि मैं भी इन लोगों को हेल्प करूँ। तो डिक्टेटोरियल है, dictatorial talks with air of command ये है उनको, पर्टिनासिटी है, फर्मनेस है, फास्टिडियस है, थिंकिंग अवर्जन टू, सस्पिशियस है, उनको लगता है कि ये मैंने जो बोला है उस हिसाब से कर रहे नहीं कर रहे, ये चीज़ें होती है। फिर डिसकंटेंटेड विद अदर्स, क्योंकि जो लोग जैसे बिहेव करते हैं वो उनको एक्सेप्ट नहीं होता है, इसलिए वो दूसरों से खुश नहीं होते हैं। पीडेंट एक रूब्रिक है जहाँ पे उनको वो बॉक्स के बाहर सोचना नहीं होता है, जब उसको गुस्सा आएगा तो वो एक्सप्रेस कैसे करेगा। सो एंगर होता है, trifles at angers contradiction from है, anger husband towards towards husband ये एक है, क्योंकि सबसे ज़्यादा इरिटेशन एक पार्टनर के थ्रू ही आता है कि अगर उसको पता है कि मुझे ये चीज़ पसंद नहीं है फिर भी वो कर रहा है। अब अगर केस की बात करें तो केस में कब वो वीक हो गए, कब वो ब्रूज फील कर रहे हैं, कब वो लैसिट्यूड फील कर रहे हैं, जब उनको पता चला कि ये नेबर का बेटा अब नहीं रहा विदाउट एनी सिम्टम्स। सो यहाँ पे एक बहुत इंपॉर्टेंट रूब्रिक है, horrible things, sad stories affect him profoundly with misfortune of others. जब उनको पता चला कि ये ऐसे हो गया है और अब मेरा जो है पता नहीं क्या होगा, इसके बाद he started feeling stressed, he started feeling that weakness, he started feeling that lassitude physically and mentally. अब उनका जो रूटीन चल रहा था, खुश थे वो, उनके हिसाब से सब कुछ चल रहा था, ऐसा सुनने के बाद फिर वो डिस्टर्ब हो गए। सो, इसीलिए माइंड में है डिल्यूजन हिंडर्ड ही इज़, जहाँ पे ब्रेक लग गया उनको, टेंशन हो गया उनको कि अभी पता नहीं क्या है। एंग्जाइटी सडन यहाँ पे भी है, anxiety success, so doubtful about success ये वाला भी है कि पता नहीं ये केस मेरा ठीक होगा या नहीं होगा। अब उनको कुछ समझ में नहीं आ रहा है, he is as if he is in that ऐसी जेल में जहाँ पे पूरा अंधेरा ही अंधेरा है, तो उनको वो टेंशन हो रहा है कि anxiety dark in desires for light, उनको लाइट चाहिए, उनको कंटिन्यूस सनलाइट चाहिए। ये भी एक रूब्रिक है इसमें। टॉकिंग फ्यूचर अबाउट या फिर absorbed future about, despair future about, doubtful recovery of, या फिर जो भी उनको दर्द हो रहा है उससे वो बहुत दुखी हो जाते हैं कि पता नहीं चलता है कि क्या है आगे, इसलिए उनको टेंशन होती रहती है कि पता नहीं है क्या है, मेरा फ्यूचर क्या है, मेरे को क्या होगा पता नहीं। सो इसलिए sadness, pain from, fear of pain, और ये सोच सोच के उनको एक सुसाइडल डिस्पोजिशन आता है। सो ये था Ruta. Ruta जहाँ पे हमने देखा सोर्स कैसा है, उसके हमारी लाइफ में क्या इंपॉर्टेंस है, उसके की नोट्स क्या क्या है और उसका Personality जो भी जो कि तीन शेड्स में है और थोड़े इंपॉर्टेंट Rubrics हमने देखे। देखिए करने के लिए तो बहुत ज़्यादा डिटेल कर सकते हैं, but I try to make it as simple as possible, as short as possible, ताकि आपको एक आइडिया आ जाए कि ये क्या है। तो I hope आपको अच्छा लगा है, तो आप ज़रूर आपके दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, और कमेंट में बहुत सारी रिक्वेस्ट है, बहुत सारी मेडिसिन का रिक्वेस्ट आया है। Definitely I am going to prepare all that, so stay tuned and subscribe to this channel and take care, stay healthy with Dr Priyanka Lathkar.